डेस्टिनेड विथ यू 2023 की दक्षिण कोरियाई Kdrama है, जिसमें जोबो आ, रोउन, हाजुन और यूरा ने अभिनय किया है। डेस्टिन विद यू लिंग होंगजो और जंग सिनियो के बीच एक अनूठे रोमांस की कहानी कहती है, जिसमें कहानी एक जादुई पुस्तक के इर्द गिर्द घूमती है, जिसे 300 साल पहले पूरी तरह से सील कर दिया गया था। इसे प्राप्त करने के बाद ये हांगजो के हाथों में आ गई और सीनियो इस पुस्तक के श्राप के कारण जादुई पुस्तक का शिकार बन गया। स्टोरी। जंग सीनियो एक सक्षम वकील है जो स्मार्ट और अच्छा दिखने वाला है। वह जहां भी जाता है आमतौर पर सुर्खियों में रहता है, लेकिन वह एक अज्ञात बीमारी से पीड़ित है। उसकी हालत लगातार खराब होती जा रही है। वो उस अभिशाप को दूर करने के लिए बेताब है जो पीढ़ियों से उसके परिवार पर चला आ रहा है। सदियों पुराने अभिशाप से बंधा एक वकील एक सिविल सेवक से उलझ जाता है जिसके पास उसकी आज़ादी की कुंजी है। फिर एक अप्रत्याशित रोमांच शुरू होता है। ली होंगजो सबसे निचले दर्जे की सिविल सेवक है। वो हमेशा काम पर अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करती है, भले उसे कई सिविल शिकायतों का सामना करना पड़ता है। अपने निजी जीवन में वो बहुत अकेली है। एक दिन उसे एक काम मिलता है एक हंटर हाउस को गिराने का, लेकिन उस हंटर हाउस का मालिक मेन लीड एक्टर वो वकील होता है जो उसे गिराने की अनुमति नहीं देता है। फिर पता चलता है कि वो महिला तांत्रिक जो उस हंटर हाउस में रहती थी, वो अगर हाँ कर दे तो वो हंटर हाउस को गिरा सकती है। फिर ली होंगजो उस महिला से मिलती है। वो महिला देखते ही पहचान लेती है कि ये वही लड़की है जिसका संदूक उस हंटर हाउस में रखा है, तो वो उसे परमिशन दे देती है गिराने का। ये सुनकर जंगसुन यू उस महिला से मिलता है जिसने कहा था कि इस हंटर हाउस से सबको दूर रखना, तो आखिर उसने उस लड़की को गिराने की आज्ञा कैसे दी? तो उस महिला ने बताया कि ये वही लड़की है जो उस संदूक की मालकिन है और ये लड़की ही उसे अभिशाप से मुक्त कर सकती है। इसके बाद वो लड़की उस संदूक को खोलती है तो उसमें एक किताब होता है जिसमें कई चीज़ों के लिए जादुई मंत्र लिखे होते हैं, जिसमें एक मंत्र प्यार को जीतने का भी होता है। एक दिन वो लड़की प्यार वाले मंत्र का विधिपूर्वक बताए गए अनुसार पूरा करती है और उस मंत्र का पानी वो उस लड़के को पीने के लिए उसके डेस्क पर रखे पानी से रिप्लेस कर देती है जिसे वो चाहती है। लेकिन आगे ये देखना मज़ेदार होता है कि आखिर वो पानी किसने पिया, जिसे वो पिलाना चाहती थी उसने पिया या किसी और ने। अगर किसी और ने पिया तो आगे क्या होता है, ये जानने के लिए आपको ये Kdrama देखना होगा। रिव्यू। मुख्य किरदारों के बीच की केमिस्ट्री शानदार है। जोबो आ और रोम दोनों ही बेहतरीन कलाकार हैं जो अपने किरदारों को जीवंत करते हैं। उनकी प्रेम कहानी मधुर है। इस Kdrama को खूबसूरती से शूट किया गया है और वेशभूषा और सेट आश्चर्यजनक हैं। कहानी अच्छी गति से आगे बढ़ती है और दिलचस्प है। ये ऐसे मोड़ और उतार चढ़ाव से भरा है जो आपको अंत तक अनुमान लगाने पर मजबूर कर देगा। ड्रामा में कुछ दिलचस्प विषय जैसे कि प्यार, हानि और मुक्ति को दर्शाता है। ये Kdrama बहुत ही शानदार प्रेम कहानी है जो आपको बार बार देखने के लिए मजबूर कर देगी। क्यों देखें? डेस्टिनेड विथ यू एक शानदार कोरियाई ड्रामा है जो निश्चित रूप से देखने लायक है। इस Kdrama में आकर्षक और दिल को छू लेने वाला रोमांस है जिसमें थोड़ी काल्पनिक चीजें भी हैं। अगर आप दिल को छू लेने वाला Kdrama देखना चाहते हैं तो डेस्टिनेड विथ यू निश्चित रूप से आपके लिए है। इसे आप एक बार जरूर देखिएगा। कहाँ देखें? इस Kdrama को आप नेटफ्लिक्स पर हिंदी में देख सकते हैं।